हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट 32 वीडियो है और पार्ट 32 वीडियो में आज हम लोग Multiple Choice questions को देखने वाले हैं, यानी एमसीक्यूज को देखने वाले हैं। पिछले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 38 तक देख लिए थे, अब 39 से देखने वाले हैं। Let g x equal to दिया है 1 plus x minus greatest integer function x and f x equal to यहाँ पर दिया हुआ है, ये एक सिग्नम फंक्शन है, है ना जी। वेयर यहाँ पे देखो यह किसको डिनोट कर रहा है, ग्रेटेस्ट इंटीजर लेस देन और इक्वल टू एक्स, इसके बारे में बात कर रहा है। Then for all x, all x के लिए हमें क्या निकालना है, एफ जी एक्स का वैल्यू निकालना है, यह किसके इक्वल होगा। चलिए तो हम लोग को निकालना है एफ जी एक्स का वैल्यू। तो यहाँ पर जी एक्स का वैल्यू क्या दिया है, वन प्लस एक्स माइनस का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन एक्स, ठीक है। तो अब देखो इसको अगर हम लोग इस फंक्शन में रखें तो हम लोग देख रहे हैं एफ एक्स का वैल्यू माइनस वन हो रहा है जब x is less than zero, और एफ एक्स का वैल्यू जीरो हो रहा है जब x is equal to zero, और एक्स एफ एक्स का वैल्यू वन हो जा रहा है जब x is greater than zero. तो चलिए अब अलग अलग कंडीशन में देख रहे हैं, तो इसका वैल्यू क्या होगा जब हम लोग x का value less than zero, equal to zero और ग्रेटर देन जीरो करेंगे। तो सबसे पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं। अगर मान लो आपका x कोई इंटीजर है, ठीक है, और x is less than zero है, x कोई इंटीजर है और यह लेस देन जीरो है, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, वन प्लस, ये तो x है तो x ही रहेगा, और ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन में अगर कोई इंटीजर आ जाता है तो उसका वैल्यू वही हो जाता है, तो इसका वैल्यू माइनस का x ही हो जाएगा। तो माइनस माइनस प्लस, यानी ये वन प्लस टू एक्स आ जाएगा, तो one plus two x zero से ग्रेटर हुआ, ठीक है। अगर मान लीजिए ये आपका इंटीजर नहीं हो रहा है, ये आपका इंटीजर नहीं हो रहा है, x जो है आपका इंटीजर नहीं है, लेस देन जीरो है लेकिन इंटीजर नहीं है। ये हमने कब लिया, जब x एक इंटीजर है तब, लेस देन जीरो भी है और इंटीजर है तब, और जब x integer नहीं है लेकिन लेस देन जीरो है, लेस देन जीरो है लेकिन इंटीजर नहीं है, तब क्या हो जाएगा इसका वैल्यू, तो वन प्लस एक्स। और जब यह इंटीजर नहीं होता है तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो हम लोग पढ़े हुए हैं कि अगर यहाँ पर ये निगेटिव में हो तो इसका वैल्यू हो जाता है माइनस का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन x और माइनस का वन, ऐसे ये हो जाता है। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ से इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, यहाँ माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, प्लस का greatest integer function x plus one, one one यहाँ पे टू हो जाएगा, two plus x plus greatest integer function x. तो ये अभी आपका जीरो से ग्रेटर हो जा रहा है। यानी कि हम लोग देख रहे हैं कि अगर हम लोग अगर हम लोग यहाँ पे x का वैल्यू लेस देन जीरो ले तो इसका वैल्यू किसका, इसका वैल्यू इस फंक्शन के अंदर जो रखा जा रहा है उसका वैल्यू हमेशा क्या आ जा रहा है, जीरो से ग्रेटर आ रहा है। देख लो ये भी और ये भी, यानी कि यह क्या है, जीरो से ग्रेटर है, तो जीरो से ग्रेटर होने पर फंक्शन का वैल्यू क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। अगर आप x zero, अगर मान लो x इक्वल टू जीरो है, इसके लिए हम लोग चलते हैं, ये तो लेस देन जीरो लेके चलिए। अगर x मान लो जीरो के इक्वल है तो ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो, बचेगा वन। तो वन, तो वन क्या है, जीरो से ग्रेटर हुआ ना, तो फंक्शन का वैल्यू वन ही हो जाएगा। अगर मान लीजिए x is greater than zero लेके चलते हैं, तो हम लोग इसके वैल्यू की बात करते हैं, one plus x minus greatest integer function x। अगर यहाँ पे x आपका इंटीजर हुआ तो अगर इसके वैल्यू की बात करें तो ये x x cut जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए x integer नहीं हुआ, ठीक है, लेकिन ग्रेटर देन जीरो है, इंटीजर नहीं है लेकिन ग्रेटर देन जीरो है, तो इसके वैल्यू की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका वन प्लस एक्स और माइनस का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन एक्स, यही रहेगा। तो अगर मान लो यह इंटीजर नहीं है, इंटीजर नहीं है लेकिन जीरो से ग्रेटर है, मान लो आपका 3.1 है या 3.2 है, जो भी है, तो यहाँ 3.1 रखेंगे तो इसका वैल्यू 3 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा वन प्लस three point one minus का थ्री, तो ये सब्ट्रैक्ट करके सॉल्व करेंगे तो वो तो जीरो से ग्रेटर ही ना आएगा। यानी कि मैं इन तीनों कंडीशन में लेके चलूं तो इसका वैल्यू यानी फंक्शन के अंदर जो रखा जा रहा है वह हमेशा जीरो से ग्रेटर हो रहा है। तो जीरो से ग्रेटर होने पर फंक्शन का वैल्यू क्या होगा, वन होगा, इसलिए इसका वैल्यू हो जाएगा वन, ठीक है। बी नंबर आपका ऑप्शन हो जाएगा सही, समझ गए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिए, यहाँ पर दिया एफ एक्स इक्वल टू में alpha x by x plus one और x not equal to minus one, क्योंकि ये माइनस वन होगा तो नॉन डिफाइन हो जाएगा। Then the value of alpha, alpha is, मैंने अल्फा का वैल्यू क्या होगा जब हमारे पास दिया है f of f x equal to में एक्स। चलिए हम लोग इसका वैल्यू यहाँ पे निकाल कर रख देते हैं इक्वल टू में एक्स, तो हमें अल्फा का वैल्यू निकल जाएगा। तो यहाँ पे एफ एक्स का value alpha x by x plus one equal to में एक्स। चलिए आगे इस इसको फंक्शन में रखते हैं, तो अल्फा एक्स की जगह क्या आ जाएगा, alpha x by x plus one और बाई में, बाई में इसको रखना है ना जी एक्स की जगह, तो हो जाएगा alpha x by x plus one और प्लस का वन, ठीक है, और इक्वल टू में एक्स। चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं, नीचे एलसीएम लेंगे, ऊपर आपका अल्फा स्क्वायर एक्स हो जाएगा और एक्स प्लस वन, और बाई में यहाँ एलसीएम लेंगे तो एक्स प्लस वन होगा एलसीएम, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा alpha x plus x plus one equal to में एक्स, ये आपका कट जाएगा। चलिए अब इसके बाद देखो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर यहाँ बच जाएगा आपका अल्फा स्क्वायर एक्स बाई में alpha x plus x plus one equal to x, तो ये एक्स एक्स काट देते हैं, इधर वन बचेगा, यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो अल्फा स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा alpha x plus x plus one, इसको इधर ले आते हैं तो अल्फा स्क्वायर माइनस का अल्फा एक्स और माइनस का एक्स माइनस का वन इक्वल टू जीरो, यही ना होगा आपका। चलिए तो अब यहाँ पर हम लोग क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को लगा के सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ यहाँ इसका जो कोफिशिएंट दिया होगा वह हो जाएगा ए, यहाँ अल्फा का कोफिशिएंट माइनस एक्स आपका बी हो जाएगा और ये आपका सी हो जाएगा। A equal to one, B equal to minus x और सी इक्वल टू माइनस का एक्स प्लस वन, ऐसे लिख सकते हैं या दोनों में माइनस लगा सकते हैं ब्रैकेट हटाकर। यहाँ से अल्फा इक्वल टू आ जाएगा minus minus x plus minus, ठीक है, plus minus root under root under minus x का square minus four into a के जगह वन और सी के जगह ये माइनस का एक्स प्लस वन, माइनस का एक्स प्लस वन, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, और बाई में टू इंटू वन ये हो जाएगा। चलिए आगे अब इसे सॉल्व करते हैं। अल्फा इक्वल टू आ जाएगा प्लस का x plus minus root under यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स प्लस का फोर और बाई में टू, तो यहाँ से alpha equal to x plus minus, ये देखो ना ये फॉर्मूले पे सेट हो जा रहा है एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर और बाई में टू, स्क्वायर से स्क्वायर कट रूट हट जाएगा, तो यहाँ अल्फा इक्वल टू आ जाएगा x plus minus x plus two by two. यहाँ से देखो अल्फा इक्वल टू में x plus x plus two by two और एक हो जाएगा अल्फा इक्वल टू में x minus x minus two by two. तो यहाँ ये तो सॉल्व करने पे नहीं आएगा, एक्स के ही फॉर्म में रह जाएगा क्योंकि हमारा आंसर कांस्टेंट में दिया हुआ है। तो यहाँ देखो हो जाएगा माइनस टू बाई टू कट के माइनस का वन आ जाएगा, इसको छोड़ देंगे, इससे कोई मतलब नहीं बनता है, यानी माइनस वन इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फोर्टी वन नंबर क्या रहा है, the distinct linear function which map, इसका देखिए ये क्या दिया है, यहाँ पर दिया हुआ है इस फंक्शन इन फंक्शंस का डोमेन और ये रेंज दिया हुआ है, तो इतना टू इन टू पे इतना टू इन टू पे ये डिफाइन होने वाले कौन से इसमें से फंक्शन हो गए। चलो मैं चेक करता हूँ। अगर मैं फंक्शन एफ एक्स और जी एक्स इनको लेके चलता हूँ और मैं इनके डोमेन के एलिमेंट जैसे इसका लोअर लिमिट जो है उसको लेते माइनस वन रखता हूँ तो माइनस वन रखने से यहाँ जीरो आ जाएगा, और अगर मैं वन रखता हूँ तो वन वन टू हो जाएगा। तो एफ एक्स के लिए ये लाई करेगा बिल्कुल, और इसके बीच के भी एलिमेंट पे इसके बीच के ही एलिमेंट आएंगे। अच्छा अगर मैं इस फंक्शन में बात करूँ माइनस वन रखने पर ये प्लस का टू आ जाएगा और वन रखने पर यहाँ जीरो आ जाएगा। तो मैं क्या देख रहा हूँ, अगर इसके बीच का भी कोई एलिमेंट रखता हूँ इस फंक्शन में तो इसकी के बीच में ये लाई करेगा, बिल्कुल लाई करेगा। तो मैं देख रहा हूँ ये दोनों के लिए सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो ये पहला वाला ही आंसर हो जाएगा ए नंबर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी टू नंबर। यहाँ पर फंक्शन एफ दिया जिसका डोमेन टू टू इन्फिनिटी है और यहाँ पर इसका रेंज एक्स दिया है या को डोमेन के ये एक्स दिया है। Defined by f x equal to function यहाँ दिया four x minus x square.
एफ इज इन्वर्टिबल, अच्छा ये इन्वर्टिबल है तो ये पक्का ये इसका रेंज ही है, कोडोमेन और रेंज इक्वल ही हो जाते हैं, ठीक है। तो हमें इस एक्स का वैल्यू निकालना है, यानी कि फंक्शन का जो रेंज होगा वही, ठीक है, फंक्शन का जो रेंज होगा वही हो जाएगा यहाँ पर आपके एक्स, इस कैपिटल एक्स का वैल्यू। तो हम लोग चाहें तो 42 नंबर के लिए y मान लेते हैं, y इक्वल टू में हो जाएगा 4x माइनस का एक्स स्क्वायर, इसको एक तरफ करते हैं, ठीक है, या यहाँ से हम लोग x का वैल्यू निकालते हैं, समझे ना, x का वैल्यू निकालते हैं हम लोग। तो एक काम करो, यहाँ पर यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको इन दोनों को इधर कर लेता हूँ और इसको इधर कर लेता हूँ, यानी प्लस का एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स और इक्वल टू माइनस का वाई। यहाँ x square minus two into x into two plus two का स्क्वायर ऐड कर देता हूँ और एक बार सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये फॉर्मूले पे सेट करने के लिए x माइनस टू का होल स्क्वायर, ये देखो ये माइनस टू का स्क्वायर जो है वह फोर हो जाएगा, इधर ले जाते हैं तो प्लस का हो जाएगा। अब चलिए इसके बाद देखते हैं, स्क्वायर जाएगा रूट में और ये माइनस का उधर जाके प्लस का हो जाएगा, ठीक है, समझ रहे हैं ना। अब देखो यहां पर इसके रियल वैल्यू के लिए हमें ध्यान रखना होगा कि फोर माइनस वाई हमेशा जीरो से ग्रेटर हो, है ना, या इक्वल टू जीरो हो, ठीक है, यानी कि फोर इज ग्रेटर देन और इक्वल टू, है ना, वाई। फोर जो होगा क्या होगा, वाई से ग्रेटर होगा या वाई वाई के इक्वल होगा, ठीक है, यानी वाई का वैल्यू लेस देन और इक्वल टू फोर हो जाएगा। तो हम लोग देख लेते हैं इसमें से कौन लेस देन और इक्वल टू फोर हो जाएगा। तो ये देखो फोर के इक्वल भी है और फोर से लेस भी है, ये वाला आंसर हो जाएगा ना। क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी थ्री नंबर, कह रहा है इफ एफ, इसका डोमेन है आर और रेंज है minus one two one, defined by f x equal to, ये फंक्शन दिया हुआ है, हमें इसका इनवर्स किसके इक्वल होगा ये बताना। तो यहाँ पे देखो ये आपका मॉडुलस फंक्शन है, तो हम लोग यहाँ पर अलग अलग कंडीशन लेंगे। हम लोग मान लेते हैं कि x is less than zero, तो लेस देन जीरो होगा तो मोड x माइनस एक्स के इक्वल हो जाएगा ना जी। तो यहाँ से एफ एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस एक्स इंटू में minus x by one plus x square, यानी कि यहाँ से आ जाएगा आपका x square by one plus x square, ये हो जाएगा। अब चलिए हम लोग यहाँ पे y को एफ एक्स ले लेते हैं, हमें इसका इन्वर्स निकालना है ना जी, तो y इक्वल टू में आ जाएगा x square by one plus x square, या किधर मल्टीप्लाई करेगा y प्लस में x square y equal to में एक्स स्क्वायर, तो इसको मैं उधर लेके चला जाता हूँ तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर वाई, यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन हो जाएगा तो यहाँ वन माइनस वाई बचेगा, इसको डिवाइड में लेके आएंगे तो यहाँ y by one minus y equal to x square, तो यहाँ से x इक्वल टू क्या आ जाएगा, ये आके रूट में आएगा ना जी, root under y by one minus y, तो ये x का वैल्यू यहाँ से ये मिला। अगर यही x is greater than zero और इक्वल टू जीरो लेते तो दूसरा क्या आ जाएगा, यहाँ पे साइन में पर साइन चेंज आ जाएगा, क्योंकि हम लोग यहाँ पे प्लस का एक्स ले, लेने लगेंगे। जब एक्स जीरो के ग्रेटर होगा या जीरो के इक्वल होगा तो यहाँ प्लस का एक्स आ जाएगा, यानी कि वो साइन ऑफ एक्स के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो अगर मैं यहाँ से इनवर्स देखूंगा तो यहाँ एफ इनवर्स एक्स जो होगा वह root under x by one minus x हो जाएगा। यहाँ से मैं वेरिएबल में चेंज कर दूंगा, यही ना होगा, लेकिन डिपेंड करता है एक्स के साइन के ऊपर, एक्स के ऊपर। ये जीरो से लेस देन है तो ये हो जा रहा है, और जीरो से जब ग्रेटर होगा तो इसके साइन में चेंज आ जाएगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पर भी हम लोग साइन में चेंज कर देंगे, यहाँ पॉजिटिव ना हो जाएगा। जब x is greater than और इक्वल टू जीरो तो यहाँ प्लस का x लेना होगा। तो हम लोग देख रहे हैं कि इनवर्स तो यही आ रहा है, लेकिन ये साइन के ऊपर उसके डिपेंड करता है, साइन ऑफ एक्स के ऊपर डिपेंड करता है, यानी कि बी नंबर आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 44 देखिए, let x greatest integer function को ये डिनोट कर रहा है लेस देन और इक्वल टू एक्स। यहाँ पे तीन फंक्शन एफ एक्स, जी एक्स और एच एक्स दिए हुए हैं, जहाँ एक्स लाई करता है वन बाई टू से वन बाई रूट टू तक। तो हमें देन इसमें से पूछ रहा है कौन सा ट्रू होगा। तो हम लोग जानते हैं कि तीन फंक्शंस का कंपोजिशन एसोसिएटिव तो होता ही है, एसोसिएटिव होता है ना, हम लोग कुछ सोचने वाली बात ही नहीं है, हम लोग सीधे सी लगा सकते हैं, ये दोनों एक दूसरे के इक्वल होंगे, इनका कंपोजिशन जो होगा इक्वल आ जाएगा ना, H of F of G H of G of F के इक्वल होगा, बिल्कुल होगा, कोई दिक्कत नहीं, इसमें सोचने वाली कोई बात ही नहीं है। चाहो तो आप चेक करके भी देख सकते हो दोनों का, ये तीनों का कंपोजिशन निकाल। क्वेश्चन नंबर 45 देखिए, फंक्शन जी एक्स दिया है and one by two of G of F दिया हुआ है। तो हम लोग यहाँ पे अगर जी ऑफ एफ निकालें तो जी ऑफ एफ एक्स क्या हो जाएगा यहाँ पर, या ये टू जाके उधर मल्टीप्लाई कर जाएगा, फोर एक्स स्क्वायर माइनस का टेन एक्स और प्लस का फोर हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं फंक्शन एफ और जी का कंपोजिशन हुआ है, तो हमें पूछ रहा है कि यहाँ एफ एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो हम एक एक करके लेके चलते हैं। मान लो हमारा एफ एक्स यह है और इसको दोनों का कंपोजिशन निकाल के देखते हैं। हम लोग एफ एक्स इसको मान के चलते हैं और देखते हैं क्या होता है। एफ एक्स का वैल्यू यहाँ पे रख देंगे two x plus two x minus three, function g में रखना है two x minus three x की जगह, तो हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर प्लस का टू एक्स माइनस थ्री और माइनस टू। यहाँ पे आ जाएगा आपका फोर एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेल्व एक्स प्लस का नाइन प्लस का टू एक्स और यहाँ पे हो जाएगा माइनस का five. Four x square minus का टेन एक्स और प्लस का फोर, यही आ जा रहा है ना, यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि एफ एक्स आपका यही हो जाएगा। फोर्टी सिक्स नंबर देखिए, कह रहा है f x equal to sine square x and the composition of function f g of f x equal to में साइन मोड एक्स, तो जी एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो पहला तो हो नहीं सकता, ये तो इस फॉर्म में ऐसा दिख नहीं रहा है, ठीक है। अच्छा दूसरे के लिए देख लेते हैं, मान लेते हैं यही एफ एक्स, यही आपका जी एक्स है, जी एक्स हम लोग रूट एक्स को मान के चलते हैं। पहला तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये इस फॉर्म में आपको दिख भी नहीं रहा, चलिए हम लोग इसको जी एक्स मान के चलते हैं। तो हम लोग यहाँ पर निकालेंगे जी एफ एक्स, तो एफ एक्स का वैल्यू है आपका साइन स्क्वायर एक्स और फंक्शन जी में एक्स के जगह यह रखना है तो आ जाएगा root under sine square x, यानी कि मोड साइन एक्स के इक्वल हो जाएगा, यही ना हो जाएगा, यानी बी नंबर आपका आंसर होगा। और function f R to R पे define f x equal to यहाँ पे दिया है तो इसका इनवर्स किसके इक्वल होगा, तो हम लोग y इक्वल टू में एफ एक्स ले लेंगे, तो यहाँ से y इक्वल टू में क्या आ जाएगा x cube plus three, three इधर आके सब्ट्रैक्ट करेगा तो यहाँ से x का वैल्यू क्या हो जाएगा y माइनस थ्री का power one by three equal to x, यानी कि अगर मैं f इनवर्स x की बात करूं या वेरिएबल में चेंज करूं x माइनस थ्री का पावर वन बाई थ्री, कौन सा आंसर आपको दिख रहा है, सी नंबर ना दिख रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 48 number, f x equal to x cube be a function with domain इतना, इसका डोमेन दिया इस फंक्शन का, तो हमें इस एफ इनवर्स का डोमेन निकालना है। तो इस फंक्शन के इस फंक्शन के जो डोमेन इसमें रखेंगे, जो रेंज आएंगे, यानी फंक्शन के जो वैल्यूज आएंगे वो आपके फंक्शन के फंक्शन के क्या हो जाएंगे, फंक्शन एफ के इनवर्स के डोमेन हो जाएंगे, यानी कि इस फंक्शन का जो रेंज होगा इस फंक्शन का डोमेन बन जाएगा ना जी, ठीक है। तो हम लोग इसको इसमें पुट करते हैं, तो सोचो ना आप जीरो रखोगे तो जीरो आएगा, वन रखोगे तो वन ही आएगा, टू रखोगे तो एट आएगा और थ्री रखोगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा, यही ना आपके आएंगे। तो यहाँ से हम लोग ये कह सकते हैं सी, क्योंकि देख रहे हैं ये वाले वैल्यूज हम इस फंक्शन में रख रहे हैं, तो ये जो आ रहा है इसका रेंज ना है और इसके इनवर्स वाले फंक्शन का ये डोमेन हो जाएगा, तो इसका आंसर सी नंबर ना हो जाएगा। कोई दिक्कत है? नहीं दिक्कत है। फोर्टी नाइन नंबर देखिए, function f R to R f x equal to x square minus three, तो इसका इनवर्स निकालना है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं यहाँ पे स्क्वायर होने से हमें पहले ही पता चल गया कि ये फंक्शन वन वन नहीं है, क्योंकि ये are to are पे देख रहा है रियल टू रियल। तो आप सोचो ना, यहाँ वन रखने पे जो वैल्यू आएगा वही माइनस वन रखने पे भी आएगा, समझ रहे हैं ना। तो ये वन वन तो फंक्शन है नहीं, तो इसका इनवर्स तो पॉसिबल है ही नहीं, यानी कि नन ऑफ these हो जाएगा, समझ गए ना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखिए, function f R to R by given क्या दिया है, be given by f x equal to tan x, tan x दिया हुआ है, तो हमें एफ इनवर्स वन यानी हमें इस इस वन एलिमेंट का इनवर्स बताना है, ठीक है, एफ इनवर्स वन का वैल्यू निकालना। तो हम लोग ये जरूरी नहीं कि ये बाइजेक्टिव फंक्शन हो, एलिमेंट के इनवर्स हम लोग निकाल सकते हैं। तो हमें ये सोचना होगा कि टेन में वन कब कब आता है। अगर मैं इस इनवर्स की बात करूं, फंक्शन के इनवर्स की बात करूं, तो ये टेन इनवर्स एक्स के फॉर्म में हमें देखना होगा। तो हमें देखना होगा कि वन कब कब टेन में आ सकता है। तो हम लोग जानते हैं कि टेन थीटा इक्वल टू अगर टेन पाई बाई फोर हो तो थीटा बराबर फॉर्मूला होता है n pi plus pi by four, जहां एन बिलोंग्स करता है जेड से। और ये कब हम लोग लगाते हैं, जब टेन थीटा का वैल्यू वन हो, one tan pi by four लिख के तब हम लोग ये रखते हैं ना, ये ये हम लोग पढ़े हुए हैं एलेवेंथ क्लास क्लास में आपके ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन में, यानी कि इन सभी वैल्यूज पे टेन का वैल्यू वन होता है, बी नंबर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। हमारे पास फंक्शन are to are दिया है, हमारा एफ एक्स का वैल्यू ये अलग अलग कंडीशन पे दी हुई है, हमें इन इसका वैल्यू निकालना है। चलिए f minus one plus f two plus f four. चलिए एफ माइनस वन, तो माइनस वन क्या है आपका, लेस देन वन है और इक्वल टू वन या लेस देन वन इसी वाले में आएगा, ठीक है। तो फंक्शन का वैल्यू आपका थ्री एक्स हो जा रहा है, तो ये माइनस वन इसमें रखेंगे तो थ्री इंटू माइनस वन हो जाएगा। एफ टू, तो टू इसी के यहाँ लाई करेगा, इसमें लाई करेगा ना जी, तो इसका वैल्यू एक्स स्क्वायर हो रहा है, यानी टू का स्क्वायर हो जाएगा। एफ फोर, तो एफ फोर का वैल्यू, तो यहाँ पे देख रहे हैं एक्स थ्री से ग्रेटर हो तो टू एक्स हो जाएगा, तो टू इंटू फोर रख देंगे यहाँ। Minus three plus four, four two जा एट, यहाँ पे कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा ना यहाँ से, तो फिफ्टी वन का ए नंबर हो जाएगा। समझ गए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए फिफ्टी टू नंबर क्या आ रहा है, लेट ए ए सेट दिया है जिसके एलिमेंट वन टू एन, यानी कि टोटल एन एलिमेंट है, और बी सेट में यहाँ दो एलिमेंट है। Then the number of subjection from A to B, यानी कि onto function A to B में कितने होंगे। तो समझिए मैंने आपको बता भी रखा है, इसमें कितने एलिमेंट है, वन टू थ्री फोर, कहाँ तक एन एलिमेंट है, और इसमें कितने एलिमेंट है आपके, दो एलिमेंट है। तो हम लोग यहाँ देख सकते हैं, हमें सिर्फ अनटू बताना है सर, है ना, सब्जेक्शन दिखाना है। तो हम लोग देख रहे हैं कि अगर मैं यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ फंक्शन की बात करूं तो हमें पता है कि number of element in set B का power number of element in set A हो जाता है, ये होता है। यानी कि टोटल नंबर ऑफ फंक्शन की बात करूंगा तो वह हो जाएगा टू इसका एलिमेंट और इसका टोटल एन एलिमेंट है, टू का पावर एन हो जाएगा। तो इसमें से घटा देंगे वो वो फंक्शन जो आपके अनटू ना हो, जो आपके अनटू ना हो उनको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे इसमें दो एलिमेंट है, तो दो में से किसी एक को चूज कर कह सकते हैं कि दो में से किसी एक का इसमें प्री इमेज नहीं मिला है, तो यहाँ पे दो में से किसी एक एलिमेंट को चुनेंगे टू सी वन हो जाएगा इनटू। अब देखो अगर मान लीजिए यहाँ पर दोनों में से किसी एक को नहीं चूज करते, मान लीजिए एक को नहीं चूज करते, तो इससे इसको मिलाने का तरीका क्या होगा, टू माइनस वे, इससे इसको मिलाने का तरीका टू माइनस एक, टू माइनस एक, टू माइनस वन, ऐसे ऐसे कितना हो जाएगा, टोटल एन तरीके हो जाएंगे, एन बार ये हो जाएगा two minus one, two minus one, यानी कि इन टू में हो जाएगा टू माइनस वन का पावर एन। तो टू का power n minus two C one को सॉल्व करेंगे तो टू आ जाएगा, और यहाँ वन का पावर एन वन ही होगा, यानी कि टू का पावर एन माइनस टू यहाँ से वैल्यू आ जाएगा बी नंबर। ठीक है, चलिए अगला कह रहा है if a set A containing five element and set B containing six element then the number of one one and onto mapping from A to B. A to B में one one and onto mapping कितने होंगे? हमें पता है कि वन वन अन टू दोनों होने के लिए दोनों में नंबर ऑफ एलिमेंट इक्वल होने चाहिए। क्यों? क्योंकि आप सोचो अगर सेट ए में फाइव एलिमेंट ले लो और बी में सिक्स ले लो, वन टू थ्री फोर फाइव, और इसमें हम लोग ए बी सी ले लेते हैं, A B C D E F. तो अगर मैं वन वन के चक्कर में लगूंगा तो एक एलिमेंट इसमें बच जाएगा, ठीक है, एक एलिमेंट यहाँ बच जाएगा, बच जाएगा ना, तो ये अनटू नहीं होगा। अगर मैं अनटू दिखाने के चक्कर में लग जाऊंगा, अनटू दिखाने के चक्कर में ऐसे लगूं, तो ये आपका फंक्शन ही नहीं होगा। तो दोनों में नंबर ऑफ एलिमेंट सेम होना चाहिए। तो यहाँ कह सकते हैं कि वन वन और अनटू फंक्शन की बात करेंगे ए टू बी में तो वो एक भी नहीं होगा, जीरो हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं fifty four number. Set A containing seven element, set B containing ten element, then the number of one one function from A to B. A to B में वन वन फंक्शन कितने होंगे समझिए। ए में आपके पास कितने एलिमेंट है, सेवन एलिमेंट्स है, और बी में आपके पास कितने एलिमेंट है, टेन एलिमेंट्स है। ठीक है, तो अगर मुझे वन वन दिखाना है और इसमें हर एक एलिमेंट से, समझिए हम लोग इस एक एलिमेंट को इन टेन एलिमेंट में से किसी एक से भी मिला सकते हैं, उसी तरह दूसरे वाले को, तीसरे वाले को, चौथे वाले को ऐसे कर सकते हैं, कर सकते हैं। यानी कि टेन को इसमें से के टेन एलिमेंट्स को इसमें के सेवन एलिमेंट में से किसी से भी मिला सकते हैं, तो टेन सी सेवन, और इनको आपस में इंटरचेंज करके कितने तरीके से सजा सकते हैं, तो सेवन के फैक्टोरियल वेज से, यानी इनटू में आ जाएगा सेवन का फैक्टोरियल, यानी आपका बी नंबर हो जाएगा। समझे ना, वन वन दिखाने के लिए इसमें हर एक एलिमेंट को दस दस तरीके से मिला सकते हैं, यानी कि दस में से इस सात को इसमें से, है ना, दस में से इस इसमें के एलिमेंट जो सात होंगे उसको हर एक को, पहले वाले को पहले वाले एलिमेंट को पहले से मिला सकते हैं, दूसरे से भी, तीसरे को भी, चौथे को भी, पांचवे को भी, ऐसे करके। उसी तरह से हम लोग दूसरे वाले एलिमेंट को भी इन दसों में से किसी से भी मिला सकते हैं। यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि इसमें जितने भी टेन एलिमेंट्स हैं उसमें से सेवन को हमें चुनना है जो इनके साथ मिलाएंगे, तो टेन सी सेवन हो जाएगा। और इनटू में हम इन सेवन एलिमेंट को सेवन के फैक्टोरियल तरीके से आपस में अरेंज कर सकते हैं, तो इनटू कर देंगे तो ये आपका total number of one one function आ जाएगा। चलिए 55 नंबर में फंक्शन एफ दिया जिसका डोमेन और यहाँ कोडोमेन दिया, defined by f x equal to इतना। तो देन हमें इसका इनवर्स बताना है कि इसमें से कौन सा होगा। इनवर्स को ही ना दिखा रहा है और एफ ऑफ एफ भी कह रहा है, तो पहले हम लोग इनवर्स वाला चेक कर लेते हैं, अगर यही आंसर में हो जाएगा तो काम बन जाएगा। तो हम लोग let y equal to f x ले लेते हैं, तो y का वैल्यू क्या होगा, three x plus two y five x minus three, या किधर मल्टीप्लाई करेगा तो फाइव एक्स वाई, ठीक है, फाइव एक्स वाई माइनस का थ्री वाई इक्वल टू में थ्री एक्स प्लस टू, ठीक है। तो इसको एक्स वाले इसको इधर भेज देते हैं और इसको इधर लेके चले आते हैं, है ना। तो यहाँ से अब देखो क्या हो जाएगा, तो हम लोग इसको इधर ले जाते हैं, इधर ले आते हैं, तो फाइव एक्स वाई माइनस का थ्री एक्स इक्वल टू में थ्री वाई प्लस टू हो जाएगा। यहाँ से एक्स कॉमन करेंगे तो five y minus three equal to में थ्री वाई प्लस टू, ये डिवाइड में चला जाएगा तो एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, three y plus two y में फाइव वाई माइनस थ्री, ठीक है, ये हो जाएगा। तो यहाँ से अगर मैं फंक्शन के इनवर्स की बात करूँ तो वह ये होगा three x plus two by में फाइव एक्स माइनस थ्री। हम लोग वेरिएबल में चेंज कर देंगे तो हम लोग देख रहे हैं कि फंक्शन का इनवर्स वही आ जा रहा है, फंक्शन का इनवर्स वही फंक्शन ही आ जा रहा है, देख रहे हैं ना। तो आपके ऑप्शन में आंसर दिया ही नहीं है, एक्चुअल में इसमें देना चाहिए था कि f inverse of x equal to है एफ एक्स। चलिए ना, हम लोग ऑप्शन वाले ए में ही बना देते हैं, इसको एफ एक्स कर देते हैं। एफ इनवर्स ऑफ एक्स किसके इक्वल होगा, एफ एक्स इक्वल होगा। तो ये पूरा चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। इस वीडियो को यहीं पे इन कर देते हैं। आपको हमारे तीन चैनल्स को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा, दूसरा है आपका भारती भवन RAVIKANT SIR, भारती भवन RAVIKANT SIR, और तीसरा चैनल है RAVIKANT SIR के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इंस्टाग्राम और फेसबुक पे पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।